Welcome to my YouTube channel ACC Phulparas. Friends, मैं Ashok sir Anjali coaching centre Phulparas में आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज के क्लास में हम लोग बिहार बोर्ड के ट्वेल्थ क्लास के बायोलॉजी का आठवां चैप्टर मानव स्वास्थ्य एवं रोग के बारे में पढ़ेंगे। तो फ्रेंड्स, क्लास शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के आइकन को दबा लें, जिससे कि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो फ्रेंड्स, समय न गवाते हुए शुरू करते हैं आज का क्लास। फ्रेंड्स, हम लोगों ने इसके पहला वीडियो में, मतलब इस चैप्टर के पहले पार्ट में हम लोगों ने तीन बीमारियों के बारे में पढ़े थे और आज के क्लास में हम चौथे बीमारी से आगे की ओर पढ़ेंगे। तो फ्रेंड्स, चलते हैं हम लोग आज के पहला टॉपिक्स पर, जो है सामान्य जुकाम। ये भी एक संक्रामक रोग है। तो फ्रेंड्स, सामान्य जुकाम क्या होती है? विषाणुओं का एक विशेष शाखा समूह जिसे राइनो वायरस कहते हैं, यह मनुष्य में एक से ज़्यादा संक्रमण रोग फैलाता है। इस रोग को सामान्य जुकाम कहते हैं। यह नाक और श्वसन पथ को संक्रमित करते हैं। फ्रेंड्स, विषाणुओं के द्वारा यह फैलता है सामान्य जुकाम, जो मनुष्य के नाक और श्वसन पथ को संक्रमित करता है। इसके लक्षण हैं मांसपेशियों में दर्द, खांसी, छींकना, नाक बहना, संकुलन, गंध न आना, नाक के पिछले भाग से रिसाव का गले में जाना या लालपन। अगला फ्रेंड्स, इसमें अच्छा महसूस न करना, ठंड लगना, थकान, पूरे शरीर में दर्द या बुखार। अगला, नम आंखें, खुजली या लालपन होना, गले में खराश, सिर दर्द, सीने में बेचैनी होना। कुछ लक्षण तीन से सात दिनों तक रहते हैं और कुछ सात से दस दिनों तक। तो फ्रेंड्स, ये सभी इन बीमारियों के लक्षण थे। आगे आते हैं कि इनका संक्रमण कैसे फैलता है, वो देखिए। पहला कि संक्रमित व्यक्ति की पेन, किताब, प्याला, कंप्यूटर के कीबोर्ड आदि से लोग संक्रमित हो जाते हैं। फ्रेंड्स, जैसे हम जिस व्यक्ति को सामान्य जुकाम हुआ हो उसके पेन, किताब, प्याले या कंप्यूटर या उसके कीबोर्ड आदि को छूते हैं तो हम संक्रमित हो जाते हैं। अगला है, जैसे हम संक्रमित व्यक्ति के पास बैठते हैं और वह छींकते हैं या खांसते हैं तो वहाँ हम उसके श्वास को लेते हैं, उस अवस्था में भी हम संक्रमित हो जाते हैं। रोकथाम, पहला, हाथ को साबुन से अच्छी तरह धोना चाहिए, चेहरे पर मास्क पहनना चाहिए, अगला, हाथ में दस्ताने पहनने चाहिए। अगला, शारीरिक दूरी बनाना चाहिए। अगला, इससे बचने के लिए अभी कोई प्रभावशाली टीका उपलब्ध नहीं है, अतः ये जो ऊपर की जो चार पॉइंटें हैं वह करना आवश्यक है। तो फ्रेंड्स, अगर आप सामान्य जुकाम से बचना चाहते हैं तो हाथ को साबुन से अच्छी तरह धो लें, चेहरे पर मास्क पहनें, हाथ में दस्ताने पहनें और शारीरिक दूरी बनाए रखें। फ्रेंड्स, हम लोगों का जो पांचवा संक्रामक रोग है वह है हैजा या cholera. हैजा या cholera यह विब्रियो कॉलेरी नामक जीवाणु दूषित भोजन या पानी के साथ मनुष्य की छोटी आंत को संक्रमित करता है। विब्रियो कॉलेरी नामक जीवाणु दूषित भोजन या पानी के साथ मनुष्य की छोटी आंत को संक्रमित करता है एवं एक विषाक्त पदार्थ स्रावित करता है, जिसके कारण बार बार पखाना एवं उल्टी होता है। इसे cholera कहते हैं। फ्रेंड्स, क्या होती है कि cholera या हैजा में बार बार उल्टी और पखाना होता है। इसके लक्षण देखिए फ्रेंड्स। पहला, बार बार पानी जैसा पखाना के साथ साथ उल्टी होना। दूसरा, कमजोरी एवं बेचैनी महसूस करना। तीसरा, आंखों का अंदर की ओर धंसना। चौथा, बहुत कम मूत्र त्याग करना इत्यादि इस बीमारी के प्रमुख लक्षण हैं। इन लक्षणों को देखते ही रोगी को जल्द ही किसी अनुभवी डॉक्टर से दिखाना चाहिए। फ्रेंड्स, ये जो ऊपर वाले लक्षण हैं, अगर इनमें से कोई लक्षण आप में हो या आपके किसी परिवार किसी व्यक्ति में हो तो आप उन्हें तुरंत डॉक्टर से दिखा लें। जो अच्छे डॉक्टर हो, जो जानकार डॉक्टर हो, उनसे दिखा लें। अगला है cholera का नियंत्रण। इस बीमारी में निर्जलीकरण को रोकना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए रोगी को ओ आर एस या शर्करा नमक का घोल समय समय पर देना चाहिए। संभव होने पर जीरो दशमलव नौ प्रतिशत एन ए सी एल घोल की सुई लगानी चाहिए। फ्रेंड्स, क्या होती है कि जब अगर बीमारी हो गई तो इसमें निर्जलीकरण होती है, अर्थात बार बार मनुष्य को प्यास लगता है, रोगी को बार बार प्यास लग रहा होता है, तो उस स्थिति में ओ आर एस शर्करा नमक का घोल देना चाहिए। ओ आर एस या शर्करा नमक का घोल देना चाहिए। संभव होने पर जीरो दशमलव नौ प्रतिशत एन ए सी एल के घोल की सुई भी लगा देनी चाहिए। फ्रेंड्स, आते हैं इनके रोकथाम पर। देखिए रोकथाम, पहला, रोकथाम के लिए सबसे अधिक आवश्यक है कि लोग समय पर टीका लगा लें एवं cholera फैले हुए स्थान पर न जाएं। दूसरा, समाज सेवकों को घर घर जाकर तथा सार्वजनिक स्थान पर स्वास्थ्य संबंधी विशेषकर cholera के संबंध में जानकारी देना चाहिए। अगला, लोगों को पानी उबालकर, ठंडा कर, छान कर एवं ढक कर रखना चाहिए। जरूरत के समय इस पात्र से ही पानी देना चाहिए। क्या होना चाहिए फ्रेंड्स कि सबसे पहली चीज़ है कि इसमें cholera का टीका लगा लें और जहां cholera फैला हुआ है वैसे स्थान पर न जाए।
अगला है कि जो समाज सेवक है, जो स्वयं सेवक है, उनको घर घर जाकर सार्वजनिक स्वास्थ्य संबंधी विशेषकर cholera के संबंध में जानकारी लोगों के बीच देना चाहिए। साथ ही लोगों को भी चाहिए कि पानी को उबालकर, ठंडा कर, छान कर एवं ढककर रख लें। जब ज़रूरत पड़े तो पानी को इसी पात्र से उपयोग करें। आगे पीने के पानी को क्लोरीन से भी जीवाणु मुक्त किया जा सकता है। फ्रेंड्स, जो पानी हम लोग पीते हैं उसे क्लोरीन डाल करके भी जीवाणु मुक्त कर लिया जा सकता है। अगला है, बीमारी फैलाने वाली मक्खियाँ बाहर से घर के अंदर नहीं आने चाहिए। रोगी के पखाना एवं उल्टी को मिट्टी में अवश्य गाड़ देना चाहिए, क्योंकि फ्रेंड्स अगर रोगी का पैखाना या उल्टी बाहर में रहता है तो मक्खियाँ उस पर बैठ जाती है और वही मक्खियाँ किसी न किसी के भोजन पर, फल पर, सब्जियों पर जाके बैठ जाती है, जिसके कारण वह व्यक्ति भी संक्रमित हो सकता है, क्योंकि यह एक संक्रामक रोग है। अगला संक्रामक रोग है एंथ्रेक्स। बैक्टीरिया बैसिलस एंथ्रेक्स पालतू गाय, भैंस, कुत्ता, बकरी आदि को संक्रमित करके एंथ्रेक्स नामक भयंकर रोग से ग्रसित कर देता है। जो एक बैक्टीरिया है, नाम है बैसिलस एंथ्रेक्स, वह क्या करता है कि पालतू गाय, भैंस, कुत्ता, बकरी आदि को संक्रमित करके उसमें एंथ्रेक्स नामक भयानक रोग उत्पन्न कर देता है। इन पशुओं के संपर्क में रहने से यह बीमारी मनुष्य में भी फैल जाती है। इसका संक्रमण त्वचा द्वारा कम अर्थात 20% होने की चांसेस होती है। श्वास द्वारा संक्रमण से सर्दी एवं सांस लेने में कष्ट होता है। आहार नाल द्वारा संक्रमित से उल्टी, दर्द, भूख में कमी तथा आंत में खून की कमी होती है, मतलब आंत से खून की उल्टी होती है। रोकथाम के लिए एंथ्रेक्स का रोकथाम लिए क्या करना चाहिए? तो एंथ्रेक्स से बचने के लिए टीका जो तिरानवे प्रतिशत सुरक्षित है एवं एंटीबायोटिक औषधियाँ लेनी चाहिए। फ्रेंड्स, आज का जो आज हम लोग पढ़ेंगे उसमें है सातवां संक्रमित रोग क्षय रोग या टीबी। क्षय रोग या टीबी यह रोग मनुष्य के फेफड़ा, हड्डी, श्वास नली, लसिका ग्रंथि इत्यादि में होती है। इस रोग के कारण जीवाणु माइक्रोबैक्टीरियम Tuberculosis है। मतलब जो टीबी नामक रोग होता है, क्षय रोग होता है, उसमें जो प्रमुख रोल अदा करता है, प्रमुख भूमिका निभाने वाले बैक्टीरिया है या जीवाणु है, वह है माइक्रोबैक्टीरियम Tuberculosis. Mycobacterium Tuberculosis.
यह ट्यूबरकुलिन नामक एक विष स्रावित करता है। यह बैक्टीरिया ट्यूबरकुलिन नामक एक विष स्रावित करता है जो संक्रमित अंगों पूर्ण रूप से फैलकर, जो संक्रमित अंगों में पूर्ण रूप से फैलकर उस अंग के ऊतकों को क्षतिग्रस्त कर देता है। फ्रेंड्स, जैसे ही कोई अंग क्षय रोग से ग्रसित हो जाता है तो उसमें जो ये बैक्टीरिया है Tuberculosis, ये क्या करता है कि कुलिन नामक विष स्रावित कर देता है, जिससे ये उनके ऊतकों को क्षय कर देता है और वह अंग कार्य करना बंद कर देता है। यह एक विशेष संक्रामक रोग है, इसलिए रोगी के कफ एवं खांसी के संसर्ग में आने से स्वस्थ व्यक्ति भी इस रोग का शिकार हो सकता है। फ्रेंड्स, ये क्षय रोग एक संक्रामक रोग है, इसलिए अगर कोई भी व्यक्ति संक्रमित व्यक्ति के कफ या खांसी के संसर्ग में आएगा तो वह भी संक्रमित हो जाएगा। अगला, फेफड़ा, श्वास नली आदि के संक्रमण से होने वाले रोग को फेफड़ा का टीबी कहते हैं। इसमें रोगी को भूख कम लगती है, बराबर बुखार रहता है तथा कभी-कभी खांसी के साथ मुख से रुधिर भी निकलता है। कभी-कभी लसिका ग्रंथि के संक्रमण से ग्रंथियां फूल जाती है एवं इसे लसिका ग्रंथि का टीबी कहते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए टीबी के लक्षण। सामान्यतः रोगी को बुखार आना, रात में शरीर से पसीना निकलना, रुधिर युक्त कफ निकलना, वजन में कमी इत्यादि टीबी के प्रमुख लक्षण हैं। फ्रेंड्स, क्या होती है कि अगर भी किसी रोगी को या किसी व्यक्ति को टीबी हो जाती है तो क्या होता है, उसका लक्षण जानना चाहिए हमें कि अगर बुखार आ रही हो या रात में शरीर से पसीना निकल रहा हो या रुधिर युक्त कफ निकल रहा हो या उसकी वजन घट रहा हो तो हमको इतना लक्षण दिखने पर यह समझ में आ जाना चाहिए कि इस व्यक्ति को रोगी हो गया है और उन्हें डॉक्टर से तुरंत दिखा लेना चाहिए। अगला नियंत्रण देखिए फ्रेंड्स, बहुत दिनों तक लगातार विशेष प्रतिजैविक दवाओं के सेवन करने से इस बीमारी का नियंत्रण संभव है। क्या होती है कि लगातार कई दिनों तक अगर हम विशेष प्रतिजैविक दवाओं का प्रयोग करते हैं, सेवन करते हैं, उपयोग करते हैं तो हमें इससे नियंत्रण मिल जाती है। अगला हम लोगों का है इनका रोकथाम, टीबी का रोकथाम। देखिए फ्रेंड्स, पहला कि हमेशा शुद्ध भोजन एवं पेयजल का सेवन करना चाहिए। हमेशा शुद्ध भोजन एवं पेयजल का सेवन करना चाहिए। स्वच्छ बिछावन पर पूरी तरह लेटकर रोगी को आराम करना चाहिए। स्वच्छ बिछावन पर पूरी तरह लेटकर रोगी को आराम करना चाहिए। अगला, रोगी को फल एवं सब्जियों को अच्छी तरह धोकर इस्तेमाल करना चाहिए।
फ्रेंड्स, जब हम फल खाते हैं उसे पहले अच्छी तरह धो लें, तब उसका उसे हम खाएं। या जब हम सब्जी बनाने जाते हैं तो सबसे पहले सब्जी को काटने से पहले अच्छी तरह धो लें और फिर उसे पकाएं। अगला क्वेश्चन, संक्रमण से बचा कर रखने के लिए भोजन को ढक कर रखना चाहिए। फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं कि हमारा भोजन क्षय रोग से संक्रमित ना हो तो भोजन को अच्छी तरह ढक कर रखें। अगला, भोजन करने से पहले साबुन से अच्छी तरह हाथ धो लेना चाहिए। फ्रेंड्स, वैसे तो हमेशा भोजन करने से पहले साबुन से अच्छी तरह हाथ धो लेना चाहिए, क्योंकि कभी भी आपके अगल बगल कोई संक्रमित हो या ना हो, कभी भी भोजन करने जाएं तो साबुन से अच्छी तरह हाथ धो लें, जिससे स्वयं की सुरक्षा आवश्यक होती है। अगला संक्रामक रोग है Diarrhoea. इसके होने से बार बार पतला दस्त होता है, जो साधारणतः 24 घंटे से भी ज़्यादा समय तक चलते रहता है। इसके विभिन्न कारण हैं। यह प्रोटोजोआ, जीवाणु एवं विषाणु से संक्रमित व्यक्ति को होता है। यह जीवाणु, विषाणु या प्रोटोजोआ से किसी व्यक्ति को संक्रमित करता है। इसके अन्य कारण हैं कुपोषण, दूषित भोजन, शराब एवं कुछ हार्मोन का कम स्रवण आदि। तो फ्रेंड्स, ये जो कुछ है इसके फैलने का कारण वह है प्रोटोजोआ, जीवाणु एवं विषाणु से भी व्यक्ति संक्रमित होते हैं, या फिर कुपोषण, अर्थात अगर आप सुपोषित भोजन नहीं खाते हैं, प्रोटीन युक्त भोजन नहीं खाते हैं, मतलब अगर आपको स्वस्थ भोजन नहीं मिलता है तो उसे कुपोषित हो जाता है बच्चा। दूषित भोजन, भोजन स्वच्छ होना चाहिए, दूषित नहीं होनी चाहिए। या अगर आप शराब पीते हैं तो भी Diarrhoea हो सकता है, या फिर कोई हार्मोन आपके शरीर में कम स्रावित हो रहा है तब भी Diarrhoea नामक रोग हो सकता है। चलते फ्रेंड्स, Diarrhoea का लक्षण देखिए। Diarrhoea का लक्षण पहला, दस्त और उल्टी बार बार होता है, जिससे शरीर में निर्जलीकरण होता है एवं रोगी को प्यास का अनुभव होता है। अगला है कि रोगी का गला एवं नाक सूखने लगता है। अगला है आंख अंदर की ओर धंसने लगती है। आगे शरीर का वजन घटने लगता है। अगला, सांसें लंबी लंबी एवं तेजी से चलने लगती है। अगला, रोगी को बुखार आता है और अगला, जोड़ों में दर्द हो सकता है। फ्रेंड्स, ये जो जितने पॉइंट है, ये जो सात पॉइंट हमने अभी बताया है, ये सभी Diarrhoea के लक्षण हैं। इन लक्षणों को देखते हुए ही हमें डॉक्टर के संपर्क में जाना चाहिए, हमें डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। आगे आते फ्रेंड्स Diarrhoea के नियंत्रण पर। पहला है कि रोगी को पूर्णतः विश्राम करना चाहिए। दूसरा, इलेक्ट्रोलाइट फ्लूइड का सेवन करना चाहिए। अगला, Diarrhoea में शरीर में निर्जलीकरण हो जाती है, जिसकी क्षतिपूर्ति के लिए दो सौ एम एल पानी में एक चम्मच शर्करा एवं आवश्यक लवण मिश्रण करके सेवन करना चाहिए। इस घोल को ओ आर एस कहते हैं। अगला, एंटी माइक्रोबियल दवा का सेवन करना चाहिए। अगला, कच्चे केले को उबालकर उसमें हल्का नमक मिलाकर अच्छी तरह मथकर सेवन करना चाहिए। ये हो गया फ्रेंड्स Diarrhoea का नियंत्रण। चलते फ्रेंड्स Diarrhoea के रोकथाम पर। पहला कि हमेशा अदूषित भोजन एवं पेयजल का सेवन करना चाहिए, अर्थात शुद्ध भोजन का प्रयोग करना चाहिए और स्वच्छ पेयजल का। अगला, स्वच्छ बिछावन पर पूरी तरह लेटकर रोगी को विश्राम करना चाहिए, आराम करना चाहिए। अगला, रोगी को फल एवं सब्जियों को अच्छी तरह से धोकर इस्तेमाल करना चाहिए। अगला है कि संक्रमण से बचाकर रखने के लिए भोजन को ढककर रखना चाहिए। आगे है, भोजन करने से पहले हाथ को अच्छी तरह धोना चाहिए। तो फ्रेंड्स, चाहे किसी प्रकार का रोग के संक्रमण का भय हो या ना हो, आप जब भी भोजन करने जाएं साबुन से अच्छी तरह हाथ धो लें, अपनी सुरक्षा बनाए रखें। तो फ्रेंड्स, आज के क्लास को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगले क्लास में कुछ अगले संक्रमित रोगों के साथ, रोगों का वर्णन करते हुए अगले क्लास में मिलते हैं। तब तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। Thanks for watching.